Hello friends, welcome to my channel तो दोस्तों कैसे हैं आप उम्मीद है कि आप सभी बहुत ही च्छे होंगे तो दोस्तों अगर आपके पास है Realme 7 Pro तो यहाँ पर आपके लिए एक गुड नियोज है Realme 7 Pro के लिए जुलाई मन्त का जो लेटेस्ट अपडेट है वो रोलाउट होना स्टार्ट हो गया है तो दोस्तों एंट तक इस वीडियो में बने रही है इस वीडियो में आपको पूरी डीटेल इसके देने वारा हों कि क्या कुछ आपको इस अपडेट में मिलने वाला है लेकिन उससे पहले अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथी बल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको बिल सके तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके वर्जन के बारे में तो इसका जो version है वो है rmx217011.c.23 तो यह तो गया दोस्तो वर्जन अब हम बात कर लेते हैं इसके change log के बारे में तो सबसे पहला इसमें जो आपको change देखने के लिए मिलता है वो है security से related adds the June 2021 Android security patch तो इसमें आपको मिल जाता है June का latest security patch इसके बाच जो next update है वो है system से related improves system stability तो इस update में जो है वो system की stability को improve किया गया है इसके बाच जो next update है वो है phone से related fixes an issue where the phone might ring but not vibrate when receiving a call from a VIP contact while on the lock screen तो जब कोई भी VIP contact जिसको आपने VIP करके save करके रखा है वो आपको call करता था तो ring तो आती थी लेकिन वो vibrate नहीं होता था जब phone lock होता था तो इस issue को भी जो इस update में fix कर दिया गया है इसके पर जो next update है वो है charging से related fixes an issue where the flash charging animation might not show immediately when you plug in the charger in some cases तो कुछ cases में होता था कि जैसे ही आप plug करते थे अपने charger को phone को charge करने के लिए तो उस issue को भी इस update में fix कर दिया गया है इसके बाद जो next update है वो है camera से related fixes the image noises that could appear when you turn on tripod mode to take photos in night mode तो जब आप night mode में इसका जो tripod mode है उसको on करते थे तो कुछ cases में जो है image में noise आती थी तो उस issue को भी इस update में fix कर दिया गया है इसके पाद जो next update है fixes and issue where the fill light might not work when you take photos with the front camera in a dark environment तो जब आप front camera से अंधेरे में photo लेते थे तो इसकी जो fill light का जो option है वो कही जगे पर काम नहीं करता था तो उस issue को भी इस update में fix कर दिया गया है इसके पाद जो next update है वो है fixes and issue where the camera might shoot before the timer ends when you use stereo mode तो जब stereo mode को इसमें use करते थे तो जो camera है उसमें timer से पहले ही कई पर photo जो है वो click कर देता था तो इस issue को भी जो है इस update में fix कर दिया गया है तो इस update में केवल इतना ही है दोस्तों अगर आपको एपडेट अभी तक मिला है या नहीं मिला है मुझे नीचे comment box में comment करके जरूर बताईए और क्या कुछ इसमें bugs और आपको face करने के लिए देखने के लिए मिल रहे हैं वो भी आप मुझे comment करके जरूर बताईए और अगर बहुत ज़्यादा bugs आपको face करने पड़ दाए तो उसे यल में को आप report करें ताकि उनको next update में ये fix कर सकें तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही था मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर